जी हां, आज हम आलू, जिसे आप सब्जियों का राजा भी करते हैं, उसके बारे में बाते करेंगे जी बता है, उसको बेज़ देते हैं। ऐलू का खेती हम लोग भी करते हैं, इसमें फायदा नहीं होता है, फाला मार देता है, तो इसमें बहुत सब्सक्राइब जो हमारे स्वास्त के लिए ची फसल पाने के लिए यह जरूरी है कि आप लोग आलु की खेती को वैग्यानिक धंग से और विधी पूर्वक करें आप लोग पारमपरी खेती आलू की जिस तरह से करते हैं उसमें बस थोड़ा बहुत ही बदलाव लाने की जरूरत है और उससे के बदलाव की वज़े से आलू का उत्पादन काफी बढ़ सकता है तो क्यों न हम सब मिलकर इसकी विधी पूर्वक खेती करें जिससे की ये न केवल हमारी खाने की जरूरतों को पूरा कर सके बलकि हमारे कमाई का एक जरिया भी बन सके आलू की अच्ची उपज एवम उससे अधिक मुनाफ़ा पाने के लिए पारमपरिक विधी से खेती के तरीके में हमें चार अस्तर पर बदलाव करने की जरूरत है पहला बीज के चैन एवम उसका उपचार इससे हम आलू की खेती में सबसे अधिक नुकसान पहुँचाने वाला जुलसा रोग से बचाव संभो कर पाएंगे साथी साथ पौधें मिट्टी से अधिक पोशक्तत्व ले सके यह सुनिश्चित करेंगे जमीन की उपजाव शक्ति बढ़ाना आलू की अच्छी पैदावार के लिए अथी आवश्चक कुछ जैविक खाद यों अन्य पोशक्तत्व का प्रयोग करके हम अपने आलू के खेत को और उपजाव बनाएंगे सिचाई प्रबंधन पानी की समय पर और समुचित उपलब्धता हमेशा किसी भी खेती में महत्तोपूर्ण अस्थान रखती है आलू की खेती में समय के अनुसार एवं उचित मात्रा में सिचाई का सीधा असर इसके उपज पर होता है उपज का रख रखाओ आलू के उत्पादन का एक बड़ा हिस्सा समुचित रख रखाओ के आभाव में खराब हो जाता है पारंपरिक रख रखाओ के तरीके में थोड़ा सा बड़ाओ करके हम इस नुकसान से बच सकते हैं अभी हमने आलू की खेती के पुरानी पद्धती में जिन चार बदलाओ की बात की आने वाले उससे सम्मंधित वीडियो में हम उस प्रक्रिया पर विस्तार से चर्चा करेंगे तो आप भी तयार हो जाईए आलू की विधिपुर्वक खेती के लिए इसकी विधिपुर्वक खेती में आपको कई चरणों से होकर गुजरना पड़ता है जैसे बीज का चुनाव एवं मुपचार खेत की तैयारी एवं आलू की रोपाई सिचाई प्रबंधन कीट एवं रोग प्रबंधन हमें आशाही ने पूरा विश्वास है कि हम इन छोटे बदलाओं को अपना कर आलू की खेती की तस्वीर बदल देंगे